हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं OUAT में कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज में। 2023-24 सेशन के लिए एडमिशन ओपन हो चुके हैं। Odisha university of agriculture and technology Bhubaneswar में सिचुएटेड है। सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स हम डिस्कस कर लेते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप कब से कब तक भर सकते हैं, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपके शुरू हो चुके हैं। 7 जून तक यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। Then इसके बाद एडमिट कार्ड कब से आपके अवेलेबल हो जाएंगे, यहाँ पे एडमिट कार्ड आपका 10 जुलाई को अवेलेबल हो जाएगा। डेट ऑफ एंट्रेंस एग्जामिनेशन बताया गया है सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई। Then इसके बाद आपका जो रिस्पॉन्स शीट है वो आ जाएगा और आपके स्कोर पता चल जाएंगे आपको 10 अगस्त को। इसके साथ साथ आपका रैंक आ जाएगा एटीन्थ ऑफ अगस्त को। काउंसलिंग आपकी 5, 7 और 8 सितंबर को होने वाली है। Then इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं, जैसे आपकी एलिजिबिलिटी क्या होने वाली है, क्या अदर स्टेट के स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, क्या आईसीआर एक्रेडिटेशन की ज़रूरत है, इन सभी बातों पे हम डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले एलिजिबिलिटी की बात करें तो मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, तो MSc AG programmes के लिए अगर आपने बीएससी एग्रीकल्चर या फिर बीएससी हॉर्टिकल्चर कर रखा है तो यहाँ पे आप एलिजिबल हैं। चाहे आपकी यूनिवर्सिटी आईसीआर एक्रेडिटेशन रखती हो या फिर नहीं, आप यहाँ पे एलिजिबल हैं। आईसीआर एक्रेडिटेशन की कोई भी ज़रूरत नहीं है। प्राइवेट या गवर्नमेंट सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। PhD प्रोग्राम्स में बात करें तो PhD प्रोग्राम्स भी वो स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं जिन्होंने अपनी बैचलर्स और मास्टर्स कंप्लीट कर ली है। फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स भी यहाँ पे एलिजिबल हैं। लेकिन नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं डोमिसाइल एलिजिबिलिटी की, तो उड़ीसा के स्टूडेंट्स तो एलिजिबल हैं ही, इसके अलावा अदर स्टेट के लिए और स्पेशल रिजर्वेशन हम आगे देखने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपकी ब्रेकअप ऑफ सीट्स की, तो आपके मेजर डिपार्टमेंट्स में आपको 20 सीट्स मिल जाती हैं एग्रोनॉमी और सॉइल साइंस में, ब्रीडिंग में आपके 15 सीट्स, then इसके बाद पैथोलॉजी में 15 सीट्स, इकोनॉमिक्स में 15 सीट्स और एक्सटेंशन में 15 सीट्स। बाकी इसके अलावा जितने भी अदर डिपार्टमेंट्स हैं सब में आपको 10-10 सीट मिलती है। दो सीट्स आपको देखने को मिलेंगी, एक जनरल सीट होती है और एक कॉस्ट शेयरिंग सीट होती है। जनरल सीट की फीस कितनी होती है, लगभग 28,000 आपकी होती है। जो आपकी कॉस्ट शेयरिंग फीस है इसमें 28,000 तो आपको देने ही पड़ेंगे, प्लस इसके साथ साथ 22,000 पर ईयर आपको एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ते हैं। ठीक है, ये आपकी एक्स्ट्रा फीस हो जाती है। तो जनरल की आपकी 5 सीट अवेलेबल है, कॉस्ट शेयरिंग में जनरल की टोटल 6 सीट अवेलेबल है एग्रोनॉमी के अंदर। यहाँ पे आप देखेंगे तो करीब 10 से ज्यादा आपको मेजर डिपार्टमेंट्स मिल जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं रिजर्वेशन की, स्पेशल रिजर्वेशन की। नेक्स्ट हम बात करें स्पेशल रिजर्वेशन की, तो जम्मू कश्मीर के जो कश्मीरी माइग्रेंट्स हैं, कश्मीरी हिंदूज हैं और कश्मीरी पंडित हैं, इनके लिए एक सीट रिजर्व रहती है इन ईच डिपार्टमेंट। ओके, तो अगर आप कश्मीरी हिंदूज हैं तो यहाँ आंख बंद करके अप्लाई कर दीजिए, एडमिशन आपको आराम से मिल जाएगा। इसके अलावा जो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी एक सीट हर डिपार्टमेंट में रिजर्व है, एमएससी प्रोग्राम में और PhD प्रोग्राम में। तो अगर आप यहाँ पे अच्छा स्कोर करते हैं तो आपको एडमिशन अच्छे ब्रांचेज में मिल जाएगा। ठीक है, इसके अलावा आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि कैसे आपको अप्लाई करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको वेबसाइट याद रखना है O U A T Lokseva Odisha dot in. भूल गए हो तो कोई दिक्कत नहीं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कुछ ऐसी वेबसाइट आपकी दिखती है। Email ID, phone number, OTP enter करके वेरीफाई करके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर सकते हो। एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे entrance examination master degree programme का आपका सीबीटी मोड में होगा। सीबीटी का सेंटर भी आपका भुवनेश्वर में ही होगा और जो डॉक्टरल प्रोग्राम्स है वो ऑफलाइन मोड में होंगे और ये भी भुवनेश्वर में ही कंडक्ट किए जाएंगे। एग्जामिनेशन डेट आपकी सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई बताई गई है। दो घंटे का आपका पेपर होगा। दो घंटे में आपको 200 मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन करने होंगे, केवल इंग्लिश में ही आपके क्वेश्चन होंगे और यहाँ पे कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप MSc Ag की बात करें तो MSc Ag में आपके दो पार्ट होंगे। पहले पार्ट में क्या होगा, आपके 180 जनरल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, नॉन क्रॉप स्पेसिफिक, ठीक है, जिसमें क्रॉप आपसे नहीं पूछी जाएगी। और जो पार्ट बी के 40 क्वेश्चन है उसमें से आपको 20 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। यहाँ से आपका एग्जामिनेशन पैटर्न आपको समझ में आ गया होगा। हम बात कर लेते हैं कितना फीस आपका लगने वाला है एडमिशन के टाइम पे। At the time of admission fees payable. तो मास्टर डिग्री में जनरल सीट की 28,000 जैसा मैंने आपको बताया, कॉस्ट शेयरिंग में 50,000 हो जाएगी और PhD प्रोग्राम में 34,000 और 56,000 आपकी कॉस्ट शेयरिंग में। रिफंड कब तक हो सकती है? जब तक आपका स्पॉट राउंड नहीं हो जाता है उसके पहले तक आपका ये फीस रिफंड हो सकता है। 2000 आपका जो प्रोसेसिंग फीस है वो काट लिया जाएगा। Then इसके बाद यहाँ पे कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंट भी मिलता है, जैसे मास्टर डिग्री में दो बच्चों को अगर मेरिट में आते हैं वो तो उनको 1500 पर मंथ मिलता है। डॉक्टरल डिग्री में 2000 पर मंथ का मेरिट मिलता है एक बच्चे को, ठीक है। इसके अलावा आईसीआर से जाते हैं तो आईसीआर की स्कॉलरशिप तो अलग आपको मिलती है। और अदर स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए कितना टारगेट रखना है आपको, 125 प्लस रखना है अगर आपको यहाँ पे सिलेक्शन चाहिए तो। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक भी जरूर शेयर करना। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलता हूं मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें Krishi kranti यूट्यूब चैनल सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।